प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। हम द पोएम caterpillar की कॉम्प्रिहेंशन कर रहे हैं। आज हम उसमें करेंगे articles. अ, एन और द को articles कहते हैं। What is an article? It is an adjective. It modifies a noun. ये एक एडजेक्टिव है, ये एक नाउन को मॉडिफाई करता है, तब्दील करता है। इनडेफिनेट articles ए और एन है, इनको सिंगुलर एक चीज के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। A is used before consonant sound, जैसे one bicycle, a bicycle, a teacher, a computer, a ball. जब एक नाउन होगा सिंगुलर, उसके लिए हम अ यूज करेंगे। बिफोर वावल साउंड्स एन इस्तेमाल होता है, जैसे one elephant, elephant starts with the vowel E, तो हम एन एलिफेंट कहेंगे। आपको पता है कि पांच वावल्स हैं, A E I O U. So an eraser, an apple, an Indian, जितने भी वावल्स होंगे सिंगुलर उनके से पहले हम एन यूज करेंगे। आप देखें कि एन आवर और एन ऑनेस्ट मैन, इसमें वॉइसलेस एच है, लेकिन जो साउंड है वो वावल की है, तो इससे पहले भी हम एन यूज करेंगे। The article, the article to specify a particular noun, एक खास नाउन से पहले हम द लगाते हैं, जैसे an apple, doesn't matter which apple, लेकिन अगर द एप्पल और स्पेसिफिक वन, उन सब में से एक जो टॉप लेफ्ट पे है तो उससे पहले हम द लगाएंगे। Write a or an before the given words. Honest girl, wrapper, knife and hour, ये चार हमारे पास वर्ड्स हैं, तो हमने देखना है कि इनसे पहले कौन सा आर्टिकल यूज होता है। तो आप देखें कि ऑनेस्ट गर्ल, तो जो वॉइसलेस एच हो उससे पहले हम एन लगाते हैं, क्योंकि ऑनेस्ट में ओ वॉवल की साउंड है, तो इससे पहले क्या आएगा? शाबाश, वेरी गुड, आपने बिल्कुल सही पहचाना, एन ऑनेस्ट गर्ल। फिर है रैपर, किसी चीज को जब हम गिफ्ट को कागज से रैप करते हैं तो ये रैपर कहलाता है, जिससे गिफ्ट को खूबसूरत बनाया जाता है। तो अब डब्ल्यू जो है वो एक कॉन्सोनेंट है, और हमने देखा था कि अगर सिंगुलर चीज हो तो कॉन्सोनेंट साउंड से पहले हम अ लगाते हैं, तो शाबाश क्या आएगा इधर? ए, अ रैपर।
फिर है नाइफ। नाइफ वो इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम फ्रूट और वेजिटेबल्स काटते हैं। और अभी हमने देखा था कि नाइफ में जो है वो के जो है वो साइलेंट है और एन इज़ अ कॉन्सोनेंट, तो इसके लिए भी आएगा ए, अ नाइफ। अब आप देखें कि ये आवर है, हम जो टाइम का पैमाना है वो घंटा है, और इसमें हमने देखा था कि एन आवर में ओ वावल की साउंड है, तो इससे पहले हम क्या लगाएंगे? शाबाश, एन आवर। तो प्यारे बच्चों, leader in me paradigm, paradigm, paradigm कहते हैं ऐनक जो हम जिससे दुनिया को देखते हैं। तो आप में से हर बच्चा लीडर बन सकता है, उसके अंदर एक लीडर छुपा हुआ है। Everyone can be a leader. तो आपने इंशाल्लाह एक अच्छा लीडर बनना है। चेंज स्टार्ट्स विद मी। अपने अंदर तब्दीली लेके आएँ, अपने अंदर अच्छी आदतें डालें, सच बोलें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को पढ़ें, रोज़ पढ़ने की आदत डालें, कुरान पढ़ने की आदत डालें, हदीस पे अमल करें, तो आप एक दिन अच्छे लीडर बन जाएंगे। अल्लाह ताला ने हर एक को अक्ल से नवाजा है, तो अपने आप को अपने अंदर अच्छी आदतों की तब्दीली लेकर आएँ। Write A an or the to complete the paragraph. Articles लिखें और पैराग्राफ को कंप्लीट करें। तो पहला सेंटेंस है Aqsa brought dash apple dash orange and sandwich for lunch. अब आप देखें एप्पल जो है वो वावल साउंड से शुरू हो रहा है, तो यहाँ पे क्या आएगा? शाबाश, एन एप्पल। और ऑरेंज जो है वो भी वावल से शुरू हो रहा है, तो उससे आएगा एन ऑरेंज। लेकिन सैंडविच जो है वो a sandwich for lunch today, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है she cut the fruits with dash knife. तो फ्रूट किसके साथ कर रहा है, कर रही है एक नाइफ के साथ, क्योंकि नाइफ जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड दे रहा है। नेक्स्ट है they are from our own garden, वो हमारे अपने बागीचे से हैं। Fruits and vegetables in her garden are always very fresh. Fruits और वेजिटेबल उसके बागीचे में हमेशा ताज़ा होते हैं। She always shares her lunch with her friends. वो हमेशा अप, जो दोपहर का खाना है अपनी दोस्तों के साथ मिलकर खाती है। तो आप देखें कि स्पेसिफाई किया हुआ है कि फ्रूट्स और वेजिटेबल्स जो हैं वो उसके अपने बागीचे से हैं, तो ये आएगा the fruits and the vegetables in her garden are always very fresh. She always share her lunch with her friends. क्या आप अपना लंच अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं? तो प्यारे बच्चों, शेयर करने से चीज़ें बढ़ती हैं, कम नहीं होती। तो या तो किसी के सामने खाना नहीं चाहिए, अगर खाना खाएं तो शेयर करके खाएं। उम्मीद है आपको सबक पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।